Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. SSC CGL group B post detail आज हम इस video में डिस्कस करेंगे। ये जो video है आपके द्वारा किए हुए कमेंट पर बेस्ड है। SSC examination से रिलेटेड काफ़ी वीडियोस मैंने अपलोड की है, जिसमें आप सभी के जो कमेंट आए हुए थे उन सभी कमेंट के बेस पर मैंने जो SSC CGL examination से रिलेटेड जो कमेंट्स थे उसी बेस पर ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ। सो आपके जो भी डाउट्स थे, ज़्यादातर जो कमेंट किए गए थे जिन Topic पर, उन Topic को हम इस video में कवर करेंगे। सो, ये सारे जो भी डाउट्स हैं वो हम आगे video में क्लियर करेंगे। पहले हम SSC CGL के बारे में ब्रीफली जान लेते हैं। जो भी ये एग्जामिनेशन के बारे में नहीं जानते हैं उनको ब्रीफली मैं बता देती हूँ। SSC CGL SSC के द्वारा कंडक्ट कराए जाने वाला ग्रेजुएट लेवल का एग्जामिनेशन है, जिसको कि वो सभी कैंडिडेट दे सकते हैं जिन्होंने भी अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया या जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं। फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम आपको प्रूफ देना होगा, आपको आपकी मार्कशीट देनी होगी। ये जो एग्जामिनेशन है ग्रेजुएट कैंडिडेट देते हैं, किसी भी स्ट्रीम से आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, it means any graduate candidate इस एग्जाम को दे सकते हैं एंड ऑल इंडिया से कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। SSC CGL के थ्रू वेरियस पोस्ट भर्ती होती है वेरियस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के अंतर्गत, और ये जो पोस्ट रहती है ग्रुप बी और ग्रुप सी की रहती हैं। अब काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं कि क्या SSC CGL के द्वारा बहुत से पदों पर भर्ती की जाती है, तो पोस्ट हमें कैसे मिलती है? क्या हमें फॉर्म फिल करते टाइम पोस्ट भी बतानी होती है या हमारे जो मार्क्स रहते हैं उस पर डिपेंड करती है हमारी पोस्ट? तो देखिए, जब आप फॉर्म फिल करेंगे SSC CGL का, तभी आपको post preference देना होगा। जिस पोस्ट को या पद को आप सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं, आप उसके लिए जो भी रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन है आप उसको फुलफिल करते हैं, then आप उसको फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे। इसी सीक्वेंस में आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ आपको अपना प्रेफरेंस देना होगा। फिर जिन पोस्ट को आपने प्रेफरेंस दिया है उनका कट ऑफ कितना रहता है उस पर भी बेस्ड रहेगा। आपने जो भी प्रेफरेंस आपने दिया है और उसका अगर फर्स्ट जो प्रेफरेंस है उसका कट ऑफ हाई जाता है, आप उस पर क्रॉस नहीं करते हैं, then आप सेकंड पर आते हैं और सेकंड भी अगर हाई जाता है तो आप थर्ड पर आते हैं, और अगर आप क्रॉस कर लेते हैं, कट ऑफ में आते हैं, तो आपको आपकी मनचाही जो भी प्रेफरेंस है जिस भी नंबर पर है उस हिसाब से आपको मिल जाती है। ओके, सो ये तो थी पोस्टिंग की बात। अब हम बात करेंगे SSC CGL में ग्रुप बी की कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, ये डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में पोस्ट हैं, ग्रुप बी की पोस्ट हैं। Assistant accounts officer, assistant section officer, assistant section officer की डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में, जिसमें central secretariat service, intelligence bureau, ministry of railway, ministry of external affairs, AFHQ यानी armed force headquarters, and assistant section officer ministry of electronics and information technology. And ज़्यादातर यहाँ पर आप एज लिमिट भी देखेंगे सभी की 18 से 30 साल है।
Assistant, assistant section officer, inspector of income tax, ये ग्रुप सी की post है, ये ग्रुप बी में नहीं आएगी। इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स ये ग्रुप सी की post रहेगी। इसके बाद inspector CGST and central excise CBIC में, inspector preventive officer CBIC, inspector examiner CBIC, assistant enforcement officer, sub inspector central bureau of investigation, inspector post and inspector central bureau of narcotics. इसके अलावा assistant superintendent Indian coast guard की है ये post, assistant, uh, other ministries and यहाँ पर रहेगा research assistant national human rights commission NHRC, divisional accounts office under C and AG, sub inspector NIA national investigation agency, junior statistical officer and statistical investigator grade second. ये सभी ग्रुप बी की post हैं और आपने यहाँ पर एज लिमिट देखी, सभी में ज़्यादातर मैक्सिमम 18 से 30 साल मांगी गई है। अब ये जो ग्रुप बी की post है SSC CGL के द्वारा जो भर्ती की जाती है ग्रुप बी की post पर, इनमें से आप ये जो दो post देख रहे हैं, assistant audit officer and assistant accounts officer, ये जो दो post हैं ये गजेटेड post हैं। सिर्फ और सिर्फ ये दो ही post हैं SSC CGL group B में जो कि गजेटेड post हैं, बाकी की नॉन गजेटेड post हैं। अब इस ये जो post हैं इन दोनों के अलावा बाकी की जो सात post बचती हैं वो जो सेवन post रहेंगी वो इंस्पेक्टर एंड sub inspector की रहेंगी, जिन पर की आपको स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट रखी गई है, जैसे physical standard, physical test, medical standard. So ये सेवन post हैं, inspector and sub inspector different departments में हैं, इनके लिए फिजिकल रिक्वायरमेंट रहता है, फिजिकल टेस्ट होता है। अब ये दो post रही, ये सेवन post यानी नाइन post छोड़ करके बाकी की जो post है वो नॉन गजेटेड एंड इनमें फिजिकल भी नहीं होगा। सो, बाकी की जो post है उनके लिए एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप फिजिकली फिट नहीं है तो उन post में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई क्या, आपको अप्लाई तो करना ही है, प्रेफरेंस आप दे सकते हैं। ओके, सो आप अपना जो भी है, आप अपनी रिक्वायरमेंट या आपकी जो क्वालिफिकेशन है, आपके जैसे कि मैंने बताया इंस्पेक्टर या sub inspector के लिए physically fit and physical test होगा। अगर आप फिट हैं, आप टेस्ट आप तैयार हैं तो आप इंस्पेक्टर या sub inspector के लिए भी आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। Assistant audit officer and assistant accounts officer में डिजायरेबल भी क्वालिफिकेशन रखी जाती है, कुछ और post भी है जिन पर डिजायरेबल में, लेकिन any graduate candidate group B की किसी भी post के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो ये तो हुई बात ग्रुप बी की post की। अब हम बात करेंगे कि ये जो post हैं इनकी job location आपको कहाँ कहाँ मिलती है। तो हम इस video में सिर्फ job location के बारे में बात करेंगे। अगर आप किसी भी post के बारे में डिटेल चाहते हैं तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं अलग से सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगी, क्योंकि SSC CGL की बहुत सी post हैं, तीन से चार post पर मैंने सेपरेट वीडियो भी अपलोड किए हुए हैं। चलिए, सबसे पहले है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर या असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर। ये जो दोनों पोस्ट है हमने जाना ये गजेटेड पोस्ट है। सो ग्रुप बी की जितनी भी पोस्ट है उनमें सबसे ज़्यादा जो सैलरी है वो इन दोनों पोस्ट पर है। इनका ग्रेड पे अड़तालीस सौ है और इसमें जो पोस्टिंग है आपको भारत में कहीं भी मिल सकती है, ऑल इंडिया आपकी पोस्टिंग इसमें हो सकती है। और ज़्यादा इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो सेपरेट मैंने अपलोड किया है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर पर, लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगी, विजिट कीजिए या फिर how to become playlist check कर लीजिएगा। सेकंड जो पोस्ट है इंस्पेक्टर एग्जामिनर, ये सीबीएसई में आती है और इंस्पेक्टर एग्जामिनर की जो पोस्टिंग है वो ज़्यादातर कोस्टल एरियाज में होती है। इसका जो ग्रेड पे है छियालीस सौ है, बाकी की जो पोस्ट रहेंगी सभी का छियालीस सौ लगभग ग्रेड पे रहेगा। इसके बाद जो थर्ड पोस्ट रहेगी वो है असिस्टेंट इन एम ई ए। ये विदेश मंत्रालय के अंतर्गत ये पोस्ट है और इसमें पोस्टिंग आपकी दिल्ली में होती है, लेकिन कुछ टाइम के बाद, कुछ साल के बाद आपको विदेश भी भेजा जा सकता है। फोर्थ जो पोस्ट है वो है सेंट्रल एक्साइज इंस्पेक्टर। इसकी जो पोस्टिंग है central board of indirect taxes and custom CBIC के सर्विस टैक्सेस डिपार्टमेंट में होगी। सो ऑल इंडिया में कहीं भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है। फिफ्थ जो पोस्ट रहेगी वो है प्रिवेंटिव ऑफिसर इंस्पेक्टर CBIC। इसमें ज़्यादातर जो चांसेस हैं कि पोस्टिंग आपको बड़े शहरों में होती है, जहां एयरपोर्ट या जो बंदरगाहें हैं वहां पर आपकी इसकी पोस्टिंग होगी। अब आपको यहाँ पर मैं सिर्फ पोस्टिंग बता रही हूँ, इसलिए हो सकता है आपको थोड़ा आ, समझ में ना आए कि वर्क क्या है। अगर आप ये पूरा डिटेल चाहते हैं, प्रमोशन, वर्क या सैलरी, तो आप कमेंट कीजिएगा, पर्टिकुलर जो पोस्ट है उस पर मैं वीडियो अपलोड करूँगी। इसके बाद बात करेंगे असिस्टेंट एनफोर्समेंट ऑफिसर की। इसके लिए भी पोस्टिंग ऑल इंडिया रहती है, कहीं भी हो सकती है आपकी पोस्टिंग। नेक्स्ट है असिस्टेंट सीवीसी, केंद्रीय सतर्कता सतर्कता आयोग के अंतर्गत है। सो इसकी जो भर्ती है वो दिल्ली में हो सकती है, क्योंकि सीवीसी का जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में है। Assistant AFHQ armed forces headquarter civil services, तो इसमें जो पोस्टिंग है आपकी दिल्ली या मेट्रो सिटीज़ में रहेगी, या जो सेना भवन, वायु भवन या नौसेना के जो हेडक्वार्टर्स होते हैं वहाँ पर आपको इसकी पोस्टिंग मिलती है। नेक्स्ट है असिस्टेंट मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, तो इसके भी ज़्यादातर चांसेस हैं कि जो दिल्ली रेलवे भवन है वहाँ पर आपको इसकी पोस्टिंग मिल जाती है। इसके बाद असिस्टेंट आईबी, तो ये इंटेलिजेंस ब्यूरो में असिस्टेंट की ये पोस्ट है और आईबी एक खुफिया एजेंसी है, सो यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आती है। इसके बाद हम बात करेंगे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर सीएसएस, केंद्रीय सचिवालय सेवा के अंतर्गत ये पोस्ट है, इसको शॉर्ट में एएसओ कहते हैं और इसकी पोस्टिंग दिल्ली रहेगी। इसके बाद हम बात करेंगे next sub inspector CBI, central bureau of investigation. So all India में कहीं भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर चांसेस आपके दिल्ली जोन के रहते हैं, दिल्ली जोन में आपकी पोस्टिंग इसमें मिल जाती है। इंस्पेक्टर नारकोटिक्स, तो इसमें भी आपको ऑल इंडिया किसी भी स्टेट में आपको पोस्टिंग मिल सकती है। पोस्टल इंस्पेक्टर, पोस्टल इंस्पेक्टर के लिए भी ऑल इंडिया रहता है and sub inspector N I A National Investigation Agency, इसकी फाइव ब्रांचेज हैं, दिल्ली, हैदराबाद, गुवाहाटी, कोची, लखनऊ एंड मुंबई। तो इनमें से कहीं भी आपको पोस्टिंग इसमें मिल जाएगी। इसके बाद है junior statistical officer JSO, so ये भी ऑल इंडिया पोस्टिंग आपको इसमें मिलती है। सो Friends, अभी हमने सिर्फ job location के बारे में जाना है। अगर आप चाहते हैं कि पर्टिकुलर जो पोस्ट है इसका प्रमोशन कैसे होता है, सैलरी क्या रहेगी, वर्क क्या रहेगा, तो आप वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तो ज़रूर आपको, वैसे तो इसका लोकेशन मैंने बताया है और इसके वीडियोस मैंने अपलोड किए हुए हैं कुछ पोस्ट पर, आप चेक कर लीजिएगा। फिर भी अगर आप चाहते हैं पर्टिकुलर पोस्ट पर तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो अपलोड करूंगी जिससे आपको ज़्यादा डिटेल आपको समझ में आ जाएगा। अभी हमने सिर्फ इसके job location के बारे में जाना है, पोस्टिंग आपको कैसे मिलती है, जो आपके क्वेश्चन थे उनको मैंने इस video में कवर किया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा। Thank you.